नमस्कार दोस्तों, e learning में आपका स्वागत है, जहां हम आपके लिए लाते हैं हर जरूरी शैक्षिक अपडेट। आज की इस खास वीडियो में हम बात करेंगे cbse बोर्ड परीक्षा 2025 की date sheet, परीक्षा के समय और कुछ जरूरी निर्देशों के बारे में। इसके साथ ही हम आपको देंगे कुछ खास टिप्स ताकि आप अपनी परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन कर सकें। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। cbse date sheet की घोषणा। दोस्तों, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड cbse ने कक्षा 10 और कक्षा 12 के लिए 2025 बोर्ड परीक्षाओं की date sheet जारी कर दी है। यह date sheet अब cbse की आधिकारिक वेबसाइट लाइन्स पर उपलब्ध है। आप इसे वहां से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। यह खबर आपके लिए बहुत अहम है क्योंकि अब आपके पास अपनी तैयारी को अंतिम रूप देने का समय है। आइए जानते हैं date sheet के बारे में विस्तार से। कक्षा 10 की date sheet. कक्षा 10 की परीक्षाएं 15 फरवरी 2025 से शुरू होंगी और 18 मार्च 2025 तक चलेंगी। यहाँ पर हम कुछ मुख्य विषयों की तारीखें बता रहे हैं। 15 फरवरी 2025 को English communicative and English language and literature का एग्जाम है। 20 फरवरी 2025 को ये साइंस का एग्जाम है और 25 फरवरी 2025 को हाई सोशल साइंस एग्जाम है। 28 फरवरी 2025 को Hindi course A and B का और 10 मार्च 2025 को मैथमेटिक्स। बाकी विषयों के बारे में विस्तार से अपनी date sheet में देखें। अब जानते हैं class 12th की date sheet के बारे में। कक्षा 12th की परीक्षाएं भी 15 फरवरी 2025 से शुरू होंगी और 4 अप्रैल 2025 तक चलेंगी। यहाँ पर कुछ मुख्य विषयों की तारीखें दी गई हैं। 27 फरवरी 2025 को एक केमिस्ट्री का एग्जाम है, जो 8 मार्च 2025 को मैथमेटिक्स का एग्जाम है और 19 मार्च 2025 इकोनॉमिक्स का एग्जाम है। संपूर्ण date sheet के लिए cbse की वेबसाइट पर जाएं। परीक्षा का समय और रिपोर्टिंग। दोस्तों, परीक्षा का समय सुबह 10:30 बजे से शुरू होगा, लेकिन ध्यान दें आपको परीक्षा केंद्र पर सुबह 10 बजे तक पहुंचना अनिवार्य है। समय पर पहुंचना आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि देर से पहुंचने पर आपको परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। परीक्षा से जुड़ी ज़रूरी बातें। हमेशा अपनी date sheet और एडमिट कार्ड को संभाल कर रखें। ये दोनों दस्तावेज परीक्षा के दौरान अनिवार्य हैं। परीक्षा सामग्री। केवल वही सामग्री परीक्षा में ले जाएं जो अनुमति प्राप्त है, जैसे कि पेन, पेंसिल, इरेजर और अन्य स्टेशनरी।
किसी भी प्रकार की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जैसे मोबाइल फोन या कैलकुलेटर ले जाने की अनुमति नहीं है। उत्तर पुस्तिका को सही ढंग से भरें। उत्तर पुस्तिका में सही तरीके से रोल नंबर और अन्य जानकारी भरें। कोई गलती न करें। परीक्षा के दौरान क्या करें और क्या न करें। क्या करें? एक, शांत रहें और समय का प्रबंधन करें। दो, जो प्रश्न आसान लगें उन्हें पहले हल करें। तीन, प्रश्न पत्र को ध्यान से पढ़ें और समझें। क्या ना करें? एक, समय बर्बाद न करें। दो, घबराएं नहीं। अगर कोई प्रश्न समझ नहीं आ रहा है तो आगे बढ़ें। तीन, अनुचित साधनों का उपयोग न करें। तैयारी के लिए सुझाव। अब बात करते हैं आपकी तैयारी को और मजबूत बनाने की। एक, एक टाइम टेबल बनाएं। हर विषय के लिए समय निर्धारित करें। कठिन विषयों पर ज्यादा ध्यान दें। दो, प्रैक्टिस सेट हल करें। पिछले वर्षों के प्रश्न पत्र हल करें। इससे आपको परीक्षा पैटर्न समझने में मदद मिलेगी। तीन, रिवीजन करें। बार बार रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है, खासकर महत्वपूर्ण टॉपिक्स का। चार, स्वस्थ दिनचर्या अपनाएं। परीक्षा के समय स्वास्थ्य का ध्यान रखना भी ज़रूरी है। पर्याप्त नींद लें और पौष्टिक भोजन करें। छात्रों के लिए एक खास संदेश। प्रिय छात्रों, यह समय आपके भविष्य की नींव बनाने का है। घबराएं नहीं, बल्कि आत्मविश्वास के साथ तैयारी करें। आपकी मेहनत ही आपके परिणाम का आधार होगी। हम जानते हैं कि आप सभी अपने सपनों को पूरा करने के लिए पूरी मेहनत करेंगे। आखिरी बात, अगर आपको यह जानकारी उपयोगी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप सभी को हमारी ओर से cbse बोर्ड परीक्षा 2025 के लिए ढेरों शुभकामनाएं। अपना ध्यान रखें, धैर्य बनाए रखें और अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। धन्यवाद।